Hello and welcome back to Asset Guide YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम CBDC से रिलेटेड और cryptocurrency से रिलेटेड दो न्यूज़ देखेंगे। जैसा कि आप सभी जानते हैं, यहाँ Russia to launch CBDC soon, focusing on mutual fund settle mutual settlement with China. तो यहाँ पर ट्रेडिंग कर किस तरीके से की जाएगी उसके बारे में भी थोड़ा सा आज जानकारी लेंगे। साथ ही साथ यहाँ पर जो Ripple executive lead Australia CBDC project another pump for XRP, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि यहाँ पर हम देख सकते हैं रिपल जो है CBDC के प्रोजेक्ट को लीड कर रहा है। तो ये काफ़ी एक बड़ी न्यूज़ हो जाती है क्योंकि cryptocurrency के कंसेप्ट में CBDC का जब एक cryptocurrency का ओनर जब CBDC को रील लीड करता है तो ये काफ़ी बड़ा इंपैक्ट डालता है पूरे मार्केट पर। तो चलिए सबसे पहले देख लेते हैं रसिया की न्यूज़। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये crypto potato dot com की रिपोर्ट है। Russia has been doubling down on crypto usage to overcome the odds arising out of Western sanction after the Ukraine invasion. तो यूक्रेन और रसिया के बीच युद्ध चल रहा है जिसके कारण अमेरिका ने और वेस्ट ने काफ़ी सारे सैंक्शंस लगा दिए हैं रसिया के ऊपर। तो इन सबको इन सबसे इन सबको बाईपास करने के लिए, सैंक्शन को बाईपास करने के लिए रसिया जो है CBDC लॉन्च करने की सोच रहे हैं और ये नेक्स्ट ईयर में इस प्रोजेक्ट को जो है कंप्लीट कर लेंगे। Russia is on course to launch its CBDC next year and use of new currency in mutual settlements with China. तो चाइना के साथ ये सेटलमेंट करेंगे क्योंकि अभी फिलहाल में जो रसिया की ट्रेड हो रही है वो चाइना और इंडिया के साथ ही हो रही है और ऐसी कंडीशन में इन दोनों कंट्री के साथ ये ये बातचीत होना, ये सेटलमेंट होना, ये म्यूचुअल सेटलमेंट होना ज़रूरी है क्योंकि CBDC ही एकमात्र साधन बचता है जहां पर ये जो दो कंट्री के सेंट्रल बैंक हैं वो अपने डिजिटल कोड से या digital currency का लेन देन कर सकते हैं। अब देखिए वो ट्रेड किस तरीके से होगी, यानी कि रशियन अपनी CBDC चाइनीज़ को भी देंगे, इंडियंस को भी देंगे, उस तरीके की बातचीत यहाँ पर अभी चलनी बाकी है। हालांकि इंडिया अपनी CBDC पर काम कर रहा है और चाइना अपनी CBDC पर काम कर रहा है और चाइना का जो डिजिटल यूनान है, युआन है, उसका भी यहाँ पर एक देखिए China has already tested its digital yuan yuan. तो चाइना ने अपने डिजिटल युआन को ऑलरेडी यहाँ पर टेस्ट कर लिया है। A senior Russian law maker said in an interview, ये रसिया के लॉ मेकर ने इंटरव्यू में ये बात कही है। तो काफ़ी बड़ी चीज़ यहाँ पर हो जाती है। Russia CBDC to take on US harmony, crypto legislation on the anvil और यहाँ पर मॉडरेट सेंटेंस, ये सारी चीज़ें हैं। तो यहाँ पर आपने देखा कि रसिया अब अपने इंटरनेशनल ट्रेड के लिए चाइना से म्यूचुअल सेटलमेंट कर रहा है, यानी कि अब जो है जब से जब से वेस्ट ने सैंक्शन लगाए हैं उन सैंक्शन को बाईपास करने के लिए, क्योंकि बिना ट्रेड के बिजनेस नहीं चलता, कोई देश नहीं चलता और देश की अर्थव्यवस्था नहीं चलती, तो उन सारी चीज़ों को मैनेज करने के लिए अभी CBDC पर ही फोकस किया जा रहा है। तो ऐसी जो सिचुएशन मार्केट में कभी भी किसी भी कंट्री के साथ हो सकती है, इसीलिए सभी देश CBDC के ऊपर काम कर रहे हैं और CBDC के कुछ ग्लो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड रहेंगे जिनको आप किसी भी तरीके से बैन नहीं कर सकते, यानी कि जो CBDC है उसको किसी भी गवर्नमेंट के द्वारा, क्योंकि ये crypto है और इसको जो है इसको थर्ड पार्टी का कोई यहाँ पर रोल नहीं रहता, आपका केवल सेंट्रल बैंक का रोल रहता है, कोई इसमें सैंक्शन नहीं लगा सकता, कोई इसमें किसी को ट्रेड करने के लिए, व्यापार करने के लिए यहाँ पर कोई रोक टोक नहीं हो सकती। तो ये काफ़ी अच्छा सेटलमेंट है। तो CBDC के यूज़ CBDC का यूज़ करने से आपके जो क्रॉस बॉर्डर ट्रांजैक्शन है उनकी जो लिमिट है, उनकी जो फीस है या उनके जो थर्ड पार्टी परमिशन है वो सब ख़त्म हो जाती हैं। आप अपनी किसी भी अपनी कंट्री से किसी भी कंट्री में क्रॉस बॉर्डर पेमेंट का ट्रांजैक्शन कर सकते हैं अपनी करेंसी के साथ बिना किसी दिक्कत के, बिना किसी थर्ड पार्टी की पोजीशन के। तो एक तो ये न्यूज़ थी। दूसरा न्यूज़ जो है यहाँ पर यह है कि जो रिपल के executive leads Australia CBDC project, तो रिपल के एग्जीक्यूटिव यानी जो रिपल कॉइन है उसके जो एग्जीक्यूटिव थे वो ऑस्ट्रेलिया के CBDC प्रोजेक्ट को लीड कर रहे हैं और इसी वजह से XRP में हमें पंप देखने को मिल रहा है। तो यदि आप crypto में ट्रेड करते हैं तब आपको यहाँ पर ये बात ज़रूर है कि आप आप जो है XRP से काफ़ी अपना प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। The Reserve Bank of Australia on Monday release the white paper. तो देखिए रिजर्व बैंक ऑफ ऑस्ट्रेलिया ने, ऑस्ट्रेलिया के रिजर्व बैंक ने अपने CBDC का वाइट पेपर जो है वो रिलीज कर दिया है और यहाँ पर जो central bank digital currency का pilot project EAUD in collaboration with the Digital Finance Cooperative Research Centre DFCRC के थ्रू ये इसको जो है कर रहे हैं। Inter interestingly CBDC pilot is led by Ripple's former executive Dilip Rao. तो देखिए CBDC का ऑस्ट्रेलिया का जो CBDC प्रोजेक्ट है EAUD यानी कि इलेक्ट्रॉनिक ऑस्ट्रेलियन डॉलर, इसको जो लीड कर रहे हैं वो रिपल के फॉर्मर एग्जीक्यूटिव हैं, यानी कि जो पहले रिपल कॉइन को जिन्होंने लीड किया है वही अब इस CBDC प्रोजेक्ट को लीड कर रहे हैं। तो देखिए इस तरीके से यहाँ पर जो ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के एक्सपर्ट हैं, जो cryptocurrency एक्सपर्ट हैं, उनकी ही यहाँ पर उनकी ही देखरेख में सारी चीज़ें चल रही हैं। तो आपको इस बात से बिल्कुल श्योर हो जाना है कि CBDC वाकई में एक ज़बरदस्त प्रोजेक्ट है जो आपके लिए काफ़ी सारे अच्छी चीज़ें लेकर आ रहा है। मीनवाइल XRP price आए मैसिव पंप, और जब से इन्होंने जो रिपल के फॉर्मर एग्जीक्यूटिव इसको लीड कर रहे हैं तब से इसके XRP के प्राइस में काफ़ी अच्छा पंप भी देखने को मिला है। तो ये एक आपके लिए सुनहरा मौका है, आप चाहें तो XRP में निवेश करके वहाँ से प्रॉफिट भी निकाल सकते हैं। लेकिन एक Disclaimer रहेगा कि crypto जो है वो highly subjected to market risk है। आपको यहाँ पर पूरी सोच समझ से और केवल अपनी सूझबूझ के साथ ही निवेश करना चाहिए। यहाँ पर आपका निवेश जो है वो 90% तक भी डूब सकता है और crypto प्रोजेक्ट में आपको काफ़ी लॉस हो सकता है। तो ये आप बिल्कुल जहाँ पर ध्यान रखें।
आगे एक और न्यूज़ आती है फिलीपींस से निकलकर, Philippines could see soon be employing stable coin for cross border payment. तो देखिए फिलीपींस से भी ये न्यूज़ आ रही कि ये अब क्रॉस बॉर्डर पेमेंट सेटलमेंट के लिए स्टेबल कॉइन की हेल्प लेंगे। तो सब, सब जो है CBDC या फिर स्टेबल कॉइन की तरफ ही अब मूव कर रहे हैं। स्टेबल कॉइन एक तरीके से CBDC रहेगा, क्योंकि सेंट्रल बैंक के द्वारा जो सीबीडी, जो digital currency लॉन्च की जा रही है वो तो आपकी फिएट करेंसी के बराबर ही रहने वाली है।